नमस्कार में शुर्ज कुमार आप देख रहे हैं टाइम फैक्श न्यूज रिटाइर अधिकारी के खाते से 40 लाग उड़ा लिये जाने के मामले में चार साइबर अपरादियों को रोतास पुलीस ने धर दब होचा आपको बता दे के रोतास पुलीस को साइबर अपरादियों के खिलाप एक बड़ी काम्याबी हाथ लगी है एक रिटाइर अधिकारी के खाते से 40 लाग उड़ा लिये जाने के मामले में चार साइबर अपरादियों को धर दब होचा किया वहीं सासाराम के नगर थाना के पुलीस को या काम्याबी मिली है बता दे कि नालको के रिटाइर अधिकारी परकास चंद्र अखोरी के खाते से 12 सितंबर 2020 को 61 बेंग के सासाराम साखा के खाते से फिक्स डिपोजीट के 40 लाख रुपईये साइबर अपरादियों ने उड़ लिएं जिसकी लगतार जाच के बाद पुलीस को या सफलता हात लेगी इस संबन में सासाराम सदर के एसेसपी अर्विन परताब सिंग ने बताया कि प्रीट परकास चंद्र अखोरी के ही एक किरायदार अमीद कुमार गुपता के यहां रहते थें वहीं मुबाइल से बेंक का पासवड आदी स्केन कर लिये गया बेंक के ही कर्मचारी यदूनात पांडे की मिली बागत से उनके खाथे से 40 लाग और पैये उड़ा लिये गये तो आईए देखिए इसकी पूरी खबर रोतास जिलेस हमारे सावडाता राहल मिसरा के शाथ और नगर्ठाना की टीम में तब से लेकर अब तर यह पूरा का पूर अश्रे नगर्ठाना की टीम को जाता है नगर्ठाना द्यक्षिय आंपर है आयो प्रजेश श्रीव है और यह कुली टीम मेहनत करके चुनाव के बीच मूद इसके लिए समय ने काला और जिन लोगों के फुम्गों आख बनाये हुए है हम लोगों ने 4 लोग को गरफतार किया है यह चार लोग भौला शंकरकुमार एं यदणात पांडे, संजय कुमार और अमित कुमार बुक्ता, ये चार लोग अभी गिरखतार हुए हैं, कुछ और लोग के नाम जाच में सामने आये हैं, जो अभी गिरखतार नहीं होता हैं, उस दिशा में हम लोग का प्रयास जारी है, इन अभीतों ने 40 लाख रुपए जो थे, वो किस्तों में इनके एकाउंट से टांसफर किये, और अगनारस में जोली शॉप में टांसफर किये, और वहां से सोने के बिस्केट इनों ने और कुछ सोने के सिक्के शायद, 50 ग्राम और 20 ग्राम के ने कनवर्ट करके इनों ने खरीदे थे, इसमें से दो सिक्कों की जिल्की कीमत 5,50,000,000 जारी है, जो दो दुकांदार थे, इनके एहां से इनोंने पैसे टांसफर करते, और ये सोने का बिस्केट और सिक्के खरीगे हैं, उन दुकांदारों के पास से जब जांच की गई, तो उन्होंने बिना किसी डाली डॉक्यमेंट के इन लोगों को इतनी कीमत का गोल्ड दे जारी है, लेकिन नगर ठाना की कि इसके गलाई की बार तक है, कि एक तो जो क्राइम का नेचर है, वो साइबर क्राइम, एकाउंट से टांसर किये गए हैं, ऑल्लाइन जो है बैंकिंग गूर्स की गई है, और ऐसे के इसको वेक करना मत्तब इतने वेस्ट समय में बड़ी द इसका पूरा श्रे जो है नगर ठाना की कि इसका अपराधी कितिहास नहीं है, इनमें से एक या दो लोग जो विल्किन है, जिनका पैसा गायब किया गया प्रदाशन में खौरी, उनके बहुत प्लोज हैं, उनके परचित हैं, और इस प्रॉक्सिमिटी का अपनी इस नजद और कुल प्रशनों तो बताया हैं, इसका अपर जो ग्रोजर हैं लोग, उनके थ्रू है उनके इन चाप लोग की तो भूमी का संजित है ही, इनों ने कुछ एक याद दो इसक्श्किस लोगों की मदद लेने की कोर्सिस की है, उसमें से एक लोग अभी, कुछ लोग एक्सका का अभी नहीं सकता है, एक्सपर्ट साइबर क्राइम में क्या है कि रिमोट एक्सेस है, उस निचर का क्राइम नहीं है कि किसी में बैंगलूरू में या जामताड़ा में बैठ कर इसको भूतिया, जैसे आपके मोबाइल है या आपकी और चीज़े, इसी लिए हमेशा आपन वहीं उन रुपईयों को उत्तर परदेश के वारण असी के दो दुकानों में सो गराम के दो सोने के बिश्कीट खरी दी गये हैं, पुलिस अनुसंधान के बाद या बात सामने आया कि इस गोरक धंदे में बैंक के कर्मचारी के अलावे पिडित के किरायदार भी सामिल थे मामले में अनिसाजिस करताओं के भी गिरपतारी अभी होनी बाकी है